Welcome to English Baba channel. Class 10 civics से चैप्टर नंबर 3 है gender religion and caste. आज हम करेंगे इसके ncert solution और question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे भाई सब्सक्राइब कर दो सो दैट आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, mention different aspects of life in which women are discriminated और disadvantage disadvantage in India. ये कह रहा है अलग-अलग क्षेत्र में ऐसी कुछ चीजें बताओ जिसमें हमको ये पता चले कि औरतों के साथ इंडिया में भेदभाव होता है, ठीक है, या उनको कम प्रायोरिटी दी जाती है। तो पहला पॉइंट आप क्या लिख सकते हो कि ये देखा गया है एज पर द डेटा कि अगर मैन और वुमन दोनों एक ही ऑफिस में काम कर रहे हैं, एक जैसा काम कर रहे हैं, तो आदमी को उस काम के लिए ज़्यादा सैलरी मिलती है, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है, और उसी काम के लिए किसी भी लेडी को कम सैलरी मिलती है। तो पहला पॉइंट आप क्या लिख दोगे, फर्स्ट पॉइंट में आप लिख दोगे women are given less wages या लेस सैलरी देन मेन, है ना, आदमियों से कम सैलरी दी जाती है औरतों को। दूसरा पॉइंट क्या लिखोगे भाई, अगर हम लिटरेसी रेट देखें यानी कि साक्षरता दर, तो हम देखते हैं कि आज भी मेल का जो रेशो है, लिटरेसी रेट है, वो ज़्यादा है। एक तरफ हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में चल रहे हैं, हम चाँद तक पहुंच गए, है ना, लेकिन आज भी आदमियों को, लड़कों को ज़्यादा पढ़ाया जा रहा है इन कंपैरिजन टू गर्ल्स। तो दूसरा पॉइंट आप क्या लिख सकते हो, literacy ratio of women is less than man. जो लिटरेसी रेशो है, पढ़े लिखे की जो दर है, वो भी औरतों की कम है आदमियों से कंपेयर करने में। थर्ड, आप देख रहे हो चिल्ड्रन, एक तरफ गवर्नमेंट बात कर रही है कि हम विमेन को प्रोटेक्शन दे रहे हैं, लेकिन फिर भी विमेन के अगेंस्ट रोज क्राइम हमें सुनने में मिलते हैं, अखबार में, न्यूज़पेपर में, मर्डर, रेप, मॉलेस्टेशन, छेड़खानी, ये वो। तो तीसरा पॉइंट आप क्या लिख दोगे, crime against women have increased a lot, और बहुत ज़्यादा क्राइम जो है विमेन के अगेंस्ट बढ़ गया है। चौथा, इस इमेज को देखो, आज भी लोगों की ये सोच ये है कि औरतें तो केवल घर का काम करने के लिए बनी है और बाहर का काम जो है वो आदमी ही कर सकते हैं। तो फोर्थ पॉइंट क्या लिख दोगे, even in twenty first century some people consider women to work in home, है ना, कुछ लोग ये कंसिडर करते हैं कि औरतें तो केवल घर के काम के लिए बनी हैं। तो गाइज अगर इस क्वेश्चन में आप इस तरह से ये चारों पॉइंट लिख दोगे आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, state different forms of communal politics with one example each. ये कह रहा है अलग-अलग फॉर्म बताओ कम्युनल पॉलिटिक्स की और एग्जाम्पल भी दो। तो सबसे पहले इस टर्म को समझते हैं कि भैया कम्युनल पॉलिटिक्स होता क्या है। जब पॉलिटिक्स के अंदर, जब राजनीति के अंदर रिलीजन आ जाए, धर्म आ जाए, उसको कम्युनल पॉलिटिक्स कहते हैं। जैसे चिल्ड्रन अभी आपको पता होगा पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी हैं, तो पंजाब में जब इलेक्शन हुए तो जितनी भी गवर्नमेंट थी, अलग-अलग पार्टीज ने जो भी उम्मीदवार उतारे, सारे वो उम्मीदवार उतारे जो पंजाबी थे, जो टर्बन लगाते थे, क्योंकि उनको पता था कि पंजाब में अगर कोई भी चुन के आएगा तो लोग उसको ही वोट करेंगे जो पंजाबी होगा और सिर पे पगड़ी लगाता होगा। देख रहे हो आप? तो पहला आंसर, पहला पॉइंट क्या लिखोगे आप? The formation of political parties based on religion, caste etcetera, है ना। पॉलिटिकल पार्टीज का बनना किसके बेस पे? रिलीजन के बेस पे बनना, caste के बेस पे बनना। तो पहला एग्जाम्पल तो ये है। ये जो चिल्ड्रन स्टार्टिंग में जो लाइन लिखी है, the different forms of communal, communal polities, policies, politics are as follows, ये पूरी मैंने यहाँ से कॉपी किया है, ठीक है। तो आप भी ऐसे लिखोगे। दूसरा पॉइंट देखेंगे चिल्ड्रन, मिजोरम में ये देखा गया जहां पे ज्यादा आबादी जो है क्रिश्चियंस लोगों की थी। अब जैसे पूरे भारत में हर स्टेट में इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट होता है, लेकिन इन्होंने इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट करने से मना कर दिया। किसके बेस पे? बस केवल धर्म के बेस पे कि भैया हम नहीं मानते। तो आ-, दूसरा पॉइंट क्या लिखोगे? The state of Mizoram which is a Christian majority, जहां क्रिश्चियन लोग सबसे ज्यादा रहते हैं, does not hold international yoga day, ठीक है, इंटरनेशनल योगा डे नहीं रखते। तीसरा, अब जो कश्मीर के, हालांकि अब तो नहीं, अब तो सरकार ने अलग सिस्टम कर दिया है, लेकिन जो कुछ लोग थे वो क्या डिमांड कर रहे थे कि ना तो हमें इंडिया में मिलना है, ना हमें पाकिस्तान में मिलना है, हम एक खुद का स्टेट बनाएंगे, ठीक है। वो कह रहे हैं कि फ्री करो भैया कश्मीर को, जबकि कश्मीर तो भारत का ही एक अंग है। The se-, uh, the separatist in Kashmir demand a free region. अब आप देख रहे हो जो सेपरेटिस्ट लोग हैं वो क्या कह रहे हैं, कश्मीर को सब बिल्कुल अलग कर दो और वो मुस्लिम्स का गढ़ बना दो एक तरह से। तो ये है कम्युनल पॉलिटिक्स के कुछ तीन अलग-अलग एग्जाम्पल्स। अगर आप इस तरह से पॉइंट वाइज लिखोगे आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, state how caste inequalities are still continuing in India. Caste inequalities क्या है भाई? आज भी अगर आप देखोगे तो ज्यादातर शादियां जो हैं वो अपनी ही caste में हो रही हैं। यादव यादवों में कर रहे हैं, शर्मा पंडितों में ही कर रहे हैं, है ना। तो पहला पॉइंट आप क्या लिखोगे? पहला पॉइंट आप लिखोगे most people still marry within their own caste और ट्राइब। आज की डेट में भी ज्यादातर लोग, ज्यादातर फैमिली जो शादी कर रही हैं अपनी ही caste में, अपने ही ट्राइब में कर रही हैं। Families do not allow inter caste marriages, है ना। कई बार फैमिलीज कह देती हैं भैया देखो लड़का लड़की देखना है तो अपनी caste में देखना। दूसरा देखो, जबकि हमारे संविधान में गवर्नमेंट ने पूरी तरह से अनटचेबिलिटी को खत्म कर दिया है, छुआछूत को। पुराने टाइम में क्या होता था कि हाई caste के लोग जो थे वो लोअर caste के लोगों के साथ उठना बैठना पसंद नहीं कर सकते थे। तो कोई यहाँ पे ये लेडी इसको पानी पिला रही है तो पानी कैसे पिला रही है? दूर से, ये नहीं है कि इसके हाथ में दे दे इस बर्तन को, नहीं, ठीक है। तो वैसे तो अनटचेबिलिटी लगभग खत्म हो गई, लेकिन आज भी बहुत जो छोटी जगह हैं, जो रूरल एरियाज हैं, वहां पे आज भी ये प्रैक्टिस हो रही है। Untouchability still exist in different rural parts of the country. तीसरा देखो, आज भी हमारे यहाँ caste सिस्टम इतना प्रिवेल करता है। अभी बिग बॉस हुआ था तो जो यादव कम्युनिटी थी, वैसे तो खैर पूरे कंट्री वाले ही वोट करते हैं, लेकिन यादव कम्युनिटी ने एलविश यादव को खूब वोट दिए, है ना। और आप देखो इनका नाम है एलविश यादव, तो जो हमारा सरनेम होता है हम उसको इसलिए लगाते हैं ताकि वो हमें आइडेंटिटी बताए। रोहित शर्मा, अब देखो नाम में ही शर्मा लगाए तो पता चल जाता है कि भैया ये आदमी पंडित है। ठाकुर अनूप सिंह, नाम में ही ठाकुर लगा दिया तो पता चल गया कि ये नाम ठाकुर आदमी है। तो हम क्या करते हैं, अपने सरनेम का यूज करते हैं अपनी आइडेंटिटी बताने के लिए। People use their caste name as their last name, ठीक है, caste को बताने के लिए अपना लास्ट नेम में जोड़ते हैं to keep themselves associated with their caste, ताकि उनकी caste का एसोसिएशन उनके साथ जुड़ा रहे। गाइज अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया ना तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। ऐसा वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन। आई होप मेरी मेहनत आपको अच्छी लगेगी, आप वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you guys. State two reasons to say that caste alone cannot determine election result in India. ये कह रहा है ये ठीक है कम्युनल पॉलिटिक्स होती है इंडिया के अंदर, लेकिन खाली caste से ही पूरी तरह से कोई भी पार्टी जीतती या हारती नहीं है। यहां पे दो बड़ी पार्टियों की बात करते हैं, कांग्रेस की और बीजेपी की। अगर हम मुस्लिम वोट की बात करें तो ज्यादातर मुस्लिम वोट बीजेपी को वोट नहीं देता, ठीक है, ठीक है। और ज्यादातर हिंदू लोग जो हैं, कुछ हिंदूवादी हैं जो बीजेपी को वोट करते हैं, कुछ कांग्रेस को वोट देते हैं। लेकिन क्या ऐसा है कि मुस्लिम, कोई भी मुस्लिम बीजेपी को वोट नहीं देता? नहीं, बहुत सारे मुस्लिम बीजेपी को वोट देते हैं। क्या ऐसा है कि सारे हिंदू बीजेपी को वोट देते हैं? नहीं, बहुत सारे हिंदू कांग्रेस को वोट देते हैं और दूसरी पार्टीज को वोट देते हैं। तो पहला पॉइंट ये है, क्या है, no party has ever won all the votes of a particular caste. भाई मान के चलो यादव कम्युनिटी है, तो ऐसा नहीं है कि मुलायम सिंह यादव या उनके बेटे की सपा की सरकार आएगी तो सारे ही यादव हंड्रेड परसेंट यादव इन्हीं को सरकार दे दे। हो सकता है एट्टी परसेंट चले जाए उनको, सेवेंटी परसेंट चले जाए, सेवेंटी, लेकिन कुछ twenty five percent, twenty percent ऐसे भी लोग होंगे जो दूसरी पार्टीज को वोट देंगे। तो आज तक तो कभी ऐसा हुआ नहीं है कि एक caste के हंड्रेड परसेंट वोट किसी पर्टिकुलर पार्टी को चले जाए। सेम पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन में भी कभी नहीं हुआ। No parliamentary constituency in India has the voters of a single caste alone. भाई ये थोड़ी कह सकते हैं कि जितने भी यादव के वोट्स हैं वो सारे इस पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी को जाएंगे, जितने भी शर्मा वोट हैं वो इधर जाएंगे, जितने भी गुज्जर वोट हैं वो इधर जाएंगे, ऐसा नहीं है। Next question, What is the status of women representation in India legislative bodies? अगर लेजिस्लेटिव बॉडीज में बात करा जाए, अगर लोकसभा में बात करा जाए तो टेन परसेंट भी नहीं है वुमेन की भागीदारी। देख रहे हो आप, ज्यादातर सारे आपके आदमी दिखेंगे, बस यहाँ पे एक लेडी दिख रही है, यहाँ पे एक लेडी दिख रही है और यहाँ पे एक लेडी दिख रही है, तो मतलब दस परसेंट से भी कम है। तो पहला पॉइंट आप क्या लिख सकते हो, पहला पॉइंट लिख सकते हो in Lok Sabha there are less than ten percent of women. ठीक है, अब बात करते हैं स्टेट असेंबली की। स्टेट असेंबली की हालत तो और ज्यादा खराब है, यहाँ पे वुमेन का जो भागीदारी है वो पांच परसेंट से भी कम है। तो स्टेट असेंबली में क्या है women, in state assemblies women are less than five percent. ये तो रही विमेन का रिप्रेजेंटेशन इन लोकसभा और स्टेट असेंबली में। लेकिन अगर लोकल गवर्नमेंट में बात करें चिल्ड्रन, यहाँ पे लेडीज की स्थिति काफी अच्छी है क्योंकि गवर्नमेंट ने बढ़िया काम किया कि वन थर्ड जो सीट्स है वो रिजर्व कर दी हैं किसके लिए, लेडीज के लिए। तो कई बार आप देखते होंगे आपके वार्ड में चुनाव होता होगा, कई बार इस तरह से आपको लेडीज के फोटोज वो फ्लेक्सेस मिलते होंगे, है ना, जैसे यहाँ पे लिखा है श्रीमती पूजा सुनील कुशवाहा को विजयी बनाए, ये करें वो करें। तो तीसरा क्या है, but in the case of local government bodies one third of the seats are reserve for women. Panchayat और म्युनिसिपैलिटीज, अ, वोट्स में, इलेक्शंस में जो वन थर्ड सीट्स हैं वो रिजर्व कर दी है, तो ये बढ़िया काम कर दिया लेडीज के लिए। Mention any two constitutional provisions that make India secular state. हमें किस बात से पता चलता है कि इंडिया एक सेक्युलर स्टेट है? देखो, भारत में कोई भी इंसान किसी भी धर्म को अपना सकता है, वो हिंदू बन जाए, मुस्लिम बन जाए, सिख, और उसके जो भी रोल हैं, भाई हिंदू आदमी के लिए जैसे, अ, डांडिया पड़ेगा वो डांडिया कर सकता है, मुसलमान के यहाँ ईद पड़ेगी वो ईद कर सकता है, मुहर्रम कर सकता है, तो गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करती। Everyone is free to follow their own religion in India. India में गवर्नमेंट आपको, अ, क्या नाम है, फोर्स नहीं करती कि तुम हिंदू बनो, कि तुम मुसलमानी बनो, कि तुम सिख ही बनो, कि तुम ईसाई बनो, कि तुम जैन बनो, नहीं, जिसको जो भैया जो रिलीजन फॉलो करना है फॉलो करो। The state does not interfere in the matters of religion. भाई स्टेट जो है मैटर कोई इंटरफेयर नहीं करता किसी के रिलीजन में, कब तक, as long as the beliefs are constitutional, जब तक कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो हो रहा है। मतलब ये नहीं है कि आप धर्म के नाम पे मार काट करोगे, कोई क्राइम करोगे तो, तो जाहिर सी बात है ग-, सरकार आएगी बीच में। लेकिन अगर आप अपना कोई भी रिचुअल फॉलो कर रहे हो धर्म के नाम पे जिससे किसी को कोई नुकसान नहीं है, तो सरकार की तरफ से कोई भी रोक टोक नहीं है। गाइज मैंने पहले भी बताया, दोबारा बता रहा हूँ, आंसर को बड़ा करने के लिए हमेशा, जैसे इन्होंने पूछा एनी टू कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, तो हम लिख देंगे the two constitutional provisions making India secular states are as follows. ये पूरी लाइन हम यहीं से कॉपी करेंगे, ठीक है, इस तरह से आपको फुल मार्क्स मिलेंगे।
When we speak of a gender divisions we usually refer to, ये एक एमसीक्यू क्वेश्चन है। जब हम gender डिवीजन की बात करते हैं तो हम किसकी बात करते हैं? Unequal role assigned by societies to man and women, है ना। हमारी जो सोसाइटी है आज भी वुमेन के लिए क्या कहती है कि तुम घर के काम करोगे, आदमी बाहर के काम करेंगे। Next, in India seats are reserve for women in Panchayati Raj bodies में अभी हमने पढ़ा था ना, लोकल गवर्नमेंट में वन थर्ड सीट्स किसके लिए रिजर्व हैं? लेडीज के लिए रिजर्व रहती हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है कि इन्होंने ना कुछ पॉइंट्स दे दिए, ठीक है, और कम्युनल पॉलिटिक्स के बारे में। Communal politics is based on the belief that, अब कम्युनल पॉलिटिक्स किस किस चीज पे बेस्ड है, यानी कम्युनल पॉलिटिक्स होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए रिलीजन के बेस पे। तो देखो option number A, one religion is superior to that of others. भाई कम्युनल में क्या होता है कि ये नेता वगैरह भिड़वा देते हैं कि भाई हमारा तुम्हारा धर्म अच्छा है, हम हिंदू हैं, हम मुसलमान हैं, हम तो सिख हैं भाई, हम तो ये करेंगे ये करेंगे। और followers of a particular religion constitute one community, किसी भी पर्टिकुलर रिलीजन के लोग ना एक कम्युनिटी बना लेते हैं। तो राइट आंसर होगा ए एंड सी। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। Less salary is given to dash in India, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था इनको ना कम सैलरी दी जाती है, आदमियों को, औरतों को यानी विमेन को, या नन। आप चाहो तो अपने आंसर में कमेंट में ए बी या सी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।